नमस्कार, मैं हूँ राखी जैन। आज हम बात करेंगे साल 2020 और पूरी दुनिया में मची उथल-पुथल की। 2020 के पाँच महीने बीत चुके हैं और इस समय मानवता जिस कष्ट से गुजर रही है, वैसा समय ईश्वर कभी ना दिखाए तो ही अच्छा। लेकिन ये अनायास नहीं है। इस बात के संकेत पहले से मिल रहे थे। साल 2020 की शुरुआत से ही आसमानी संकेत बता रहे थे कि वर्ष अच्छा नहीं बीतेगा और ये आशंका सही भी साबित हो रही है। आखिर क्या है वो संकेत, आगे क्या-क्या होने वाला है, इन सब पर बात करने के लिए आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर विनोद शास्त्री। शास्त्री जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं आपको बता दूं, प्रोफेसर विनोद शास्त्री Rajasthan के एकमात्र संस्कृत विश्वविद्यालय के कुलपति पद पर अपनी सेवाएं दे चुके हैं और पिछले चार दशक से ज्योतिष विज्ञान के शोध में लगे हैं। इस कार्यक्रम में हम जो भी बात करेंगे वो तर्कसम्मत और भारतीय ज्योतिष विज्ञान पर आधारित होगी। हमारा मकसद किसी भी तरह के अंधविश्वास को बढ़ावा देना या आपको डराना नहीं है। शास्त्री जी से बातचीत का सिलसिला शुरू करें उससे पहले आपको बताते हैं कि दुनिया के कुछ प्रसिद्ध ज्योतिषियों ने साल 2020 के लिए क्या-क्या कहा है।
दुनिया के महानतम ज्योतिषी मिशेल द नोस्ट्रेडमस ने आज से 500 साल पहले साल 2020 के विनाशकारी होने की चेतावनी दी थी। उनकी चेतावनियों के मुताबिक 2020 के दौरान कई देशों में आपस में टकराव बढ़ जाएँगे और दुनिया के सामने सदी का सबसे बड़ा आर्थिक संकट आ सकता है। दुनिया के बड़े देशों में गृह युद्ध यानी सिविल वॉर जैसे हालात हो जाएँगे और लोग सड़कों पर उतर आएँगे, दंगे होंगे। 2020 में रूस में किसी बड़े नेता की हत्या की कोशिश भी की जा सकती है, जिससे भारी उथल-पुथल मचेगी, जबकि अमेरिका के राष्ट्राध्यक्ष को निजी तौर पर बड़ा नुकसान होने की आशंका है। बाबा वेंगा ने अपनी अंधी आँखों से देखा था 2020 का भविष्य। बाबा वेंगा को यूरोप और रूस में संत की उपाधि प्राप्त है। 12 साल की उम्र में एक तूफान के दौरान उनकी आँखें चली गई थीं, लेकिन इस घटना के बाद उनको भविष्य में देखने की क्षमता प्राप्त हुई थी। बाबा वेंगा ने साल 2020 के बारे में कहा है कि साल 2020 में कई विनाशकारी घटनाएँ दुनिया में घटेंगी, जो मानव सभ्यता के लिए बेहद दुखदाई साबित होगा। मानव बहुत ज्यादा स्वार्थी हो जाएगा और प्राकृतिक आपदाओं और महामारी में घिर जाएगा। भारतीय बाल ज्योतिषी अभिज्ञ आनंद ने भी कोरोना के बारे में पिछले साल अगस्त में बताया था। हालाँकि तब उनके पूर्वानुमान को गंभीरता से नहीं लिया गया। अभिज्ञ ने ज्योतिषीय गणना के आधार पर भविष्यवाणी की थी कि कोरोना का प्रभाव 31 मार्च 2020 को सबसे ज्यादा देखा जाएगा और ये बीमारी पूरी दुनिया पर हावी हो जाएगी। उन्होंने ये भी दावा किया है कि 29 मई 2020 को पृथ्वी इस कठिन समयांतराल से मुक्त हो सकेगी और कोरोना वायरस के प्रसार और तीक्ष्णता में कमी आना शुरू होगा।
अमरीकी महिला ने अपनी किताब में 12 साल पहले कोरोना का ज़िक्र किया था। सिल्विया सेलेस्टे ब्राउन की book end of days prediction and prophecies about the end of the world में दुनिया के अंत के बारे में भविष्यवाणियाँ की गई हैं। उन्होंने साल 2008 में ये किताब लिखी थी, जिसमें पेज नंबर 312 पर यह दावा किया गया था कि साल 2020 के दौरान एक गंभीर निमोनिया जैसी बीमारी पूरी दुनिया में फैलेगी। जीन डिक्सन ने भी दी थी चेतावनी। जीन डिक्सन एक अमरीकी भविष्यवक्ता थीं, जो कि क्रिस्टल बॉल में देखकर भविष्य के बारे में सटीक अनुमान लगाती थीं। उन्होंने साल उन्नीस में जॉन कैनेडी की हत्या की सटीक भविष्यवाणी की थी, जिसके बाद उन्हें प्रसिद्धि मिली। उन्होंने साल 2020 में वॉर ऑफ़ अर्मागेडन का ज़िक्र किया, जिसका मतलब कोरोना वायरस से लगाया जाता है। जीन डिक्सन ने साल 2020 में भारी उथल-पुथल की चेतावनी दी है।
शास्त्री जी, अभी आपने देखा, हमने कुछ आपको भविष्यवाणियां सुनवाई कि चाहे नास्त्रेदमस हो, बाबा वेंगा हो, सबने थोड़े थोड़े संकेत दे दिए थे कि दो हजार जो बीस साल है वो विनाशकारी हो सकता है, संकटों से भरा हो सकता है। हमारे भारतीय ज्योतिष विज्ञान ने भी क्या कुछ हमें संकेत पहले दिए थे?
देखिए राखी जी, जहाँ तक भविष्यवाणी का सवाल है, वैसे तो भविष्यवाणी तो ईश्वर कर सकता है सबकी, सबसे सत्य तो वही है, सर्वोपरि वही है। लेकिन ज्योतिषी इन ग्रह योगों के आधार पर अपने गुरु कृपा से, इष्ट की साधना से बताने की कोशिश करता है और वही सत्य होती है। अभी भी जो भविष्यवाणी जितने भी विद्वानों ने की, उनकी साधनाओं के द्वारा की, उनके ग्रह योग और ज्योतिष के आधार पर की, पर अभी हमारे यहाँ जो ज्योतिष शास्त्र ने जिस तरह का अभी वर्णन किया गया, कई हमारे मित्र लोग भी कहते हैं कि ज्योतिषियों ने ऐसा नहीं बताया, पर ऐसी बात नहीं है। संवत दो हज़ार छिहत्तर का जो पंचांग बना था तो उसमें परिधावी नाम संवत्सर बना था और परिधावी नाम संवत्सर में महारोग की स्थितियाँ बनती है।
जी।
लेकिन ये एक जो पंचांगों में लिख दिया जाता है, ज्योतिषियों के द्वारा कह दिया जाता है, उसको बहुत ज़्यादा गंभीरता से नहीं लिया जाता और नहीं लिया गया। यही कारण रहा कि क्योंकि महारोग के लिए हम 10 साल में 15 साल में सामान्य योग आते हैं, पर वो कभी-कभी महायोग बन जाते हैं। और इस बार जो महायोग बना, ये परिधावी संवत्सर ही नहीं, इसके अलावा भी कई सारे योग बने कि सबसे पहले तो बृहस्पति जब धनु राशि में आया 4 नवंबर को, और उसके बाद में फिर बृहस्पति के साथ ही बुध का पारगमन हुआ। तुला राशि में जब सूर्य था तो बुध का पारगमन हुआ।
जी।
बुध का पारगमन होता है कि जैसे चंद्र ग्रहण होता है, सूर्य ग्रहण होता है, वैसे ही सूर्य के ऊपर होकर के, चूँकि बुध बहुत छोटा ग्रह है, तो जब बुध सूर्य के ऊपर होकर के निकलता है तो जैसे काला तिल ऊपर होकर के निकल रहा हो, इस तरह का वो आभास होता है। लेकिन बुध का पारगमन जब सूर्य पर होता है वो भी ठीक नहीं रहता प्रकृति की दृष्टि से, महारोग की दृष्टि से, मानसिक अशांति की दृष्टि से और खास तौर से बुध आर्थिक पक्ष का स्वामी है, अर्थव्यवस्था की दृष्टि से, तो वो वहीं से शुरुआत करवाता है। उसके बाद में फिर ग्रहण आ जाता है 26 नवंबर को, और ये ग्रहण के कारण तो जैसे ये एक साथ ये योग मिलते चले गए।
जी। तो साल की जो शुरुआत है वही एक तरीके से पूर्ण सूर्य ग्रहण से हुई थी।
जी, तो वही वो एक जब सूर्य ग्रहण एक हुआ तो ये तीनों योग मिलकर के इस तरह की स्थितियां बनाते हैं। लेकिन ये निश्चित है कि कोई भी व्यक्ति अनिष्ट की संभावना पहले करके नहीं चलता, क्योंकि निराशा भाव में जीवन जीना नहीं चाहिए। और अभी भी हमारा भाव निराश करने का नहीं रहेगा, जैसा आपने बताया कि हम सकारात्मक चिंतन के साथ, और भारतीय संस्कृति तो है ही है कि हमें उत्साह देती है, आत्मबल देती है, और हम इसीलिए जो सामान्य रूप से लिख दिया गया था लेकिन उसका दम नहीं भरते कि हमने जो कुछ कहा वो सत्य ही था, लेकिन वो स्थितियां संकेत पहले से दिखाई दे रहे थे।
जी। जी।
इसी के साथ में जो अभी योग बन रहा है, ये रोग का ही योग नहीं था, ये महाबंधन योग था। महाबंधन योग होता है कि जिसमें कारावास की तरह, अघोषित कारावास योग, कि सब सारी दुनिया एक जेल की तरह बंद हो गई।
जो एकांतवास हमने कहा, क्वारंटाइन हमने किया, इसका मतलब वो सब बातें कहीं ना कहीं सही साबित हो रही हैं।
जी जी। अब इसमें भी क्या था, ये जो विश्व बंधन योग है, इसमें मंगल, बृहस्पति और शनि, इन तीनों की जो मकर राशि पर युति हुई, तो मकर राशि बृहस्पति की नीच की राशि है, शनि की अपनी राशि है और मंगल की उच्च राशि है।
जी।
तो एक उच्च का, एक नीच का, और उसके साथ में जब बृहस्पति नीच का है, मंगल उच्च का है, और इसी के साथ में जब शनि अपने राशि का आता है तो गुरु शनि का योग देव पिशाच योग बन जाता है। और ऐसी स्थिति में एक ये महाबंधन योग होता है जो मानसिक दृष्टि से भी और व्यवहारिक दृष्टि से भी अपने आप में बंध जाता है, पूरी दुनिया उसमें बंध गई। और ये जो अघोषित कारावास योग फिर 4 मई के बाद थोड़ा थोड़ा रिलीज होने लगा, और धीरे धीरे जैसे योग होते हैं तो इनके निमित्त बनते हैं। ये कोरोना भी इसका निमित्त बना है कि ये ऐसे, पर उस योग में कि कोरोना नहीं होता तो किसी और तरीके से ये स्थिति स्पष्ट होती, लेकिन ये कोरोना हर घटना के पीछे, हर ग्रह योग के पीछे, एक घटना के पीछे दूसरी घटना का तारतम्य जुड़ा हुआ रहता है, और इसीलिए जो ये तीनों का योग बना। और अब धीरे धीरे इनके योग, वैसे तो बृहस्पति और शनि का योग तो अभी 29 जून तक बना हुआ है, इसलिए ये आंशिक योग तो अभी चल रहा है, और ये योग 29 जून के बाद में कुछ विशेष राहत थोड़ी सी देगा, लेकिन ये योग तो चलते रहेंगे।
जी। जी।
और मैं समझता हूँ अभी अप्रैल में जब बदलाव होगा बड़ा शनि का, तब जाके कुछ नहीं, अभी तो जून में है, पर अप्रैल 2021 में।
अप्रैल, अब तो जून में होगा, अप्रैल तो जा चुका है। जी। 21 की बात कर रहे हैं।
जी
अच्छा, मैं पूछना चाह रही हूँ, हम आपने बात करी, हम आशावाद की बात करते हैं, हम भारतीय संस्कृति के लोग हैं, तो कब तक, कब तक थोड़ी बहुत राहत मिलना शुरू होगी कोरोना से?
जी।
ये अभी जो जैसा आपने बताया जून में और सितंबर में थोड़े से बड़े बदलाव हो रहे हैं। सितंबर में शनि का भी बदलाव होगा, बृहस्पति का भी होगा, और ये दो दोनों बदलाव हैं, ये इनका परिवर्तन हमें आत्मबल देगा और कोरोना से मुक्ति की राह दिलाएगा।
जी।
पर पूर्ण मुक्त होने में तो समय लगेगा, क्योंकि बृहस्पति जो कि धनु में आया और उसके बाद मकर में आया, फिर धनु में आ जाएगा, फिर पुनः राशि परिवर्तन जब होगा इसका अप्रैल 2021 में, तब जाकर के अप्रैल 2021 से हमें काफ़ी अच्छी राहत, जिसमें हम उन्मुक्त भाव से विचरण कर सकते हैं और जो हमको एक दूसरे पर जो आशंकाएं बनी हुई है उनमें थोड़ी न्यूनता आएगी और स्वच्छंद भाव से सारे कार्य हम करने की स्थिति में आएंगे।
जी। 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 जी, शास्त्री जी, हम बात कर रहे थे भारत की, तो अगर हम कोरोना को देखें तो जिस हिसाब से पूरी दुनिया में कोरोना को लेके हाल था, लोगों को मतलब कई देशों में तो ऐसे हालात थे कि लाशों को दफनाने के लिए जगह नहीं थी, उनको जलाने की जगह नहीं थी। हमारे यहाँ फिर भी बहुत अच्छे हालात थे। अगर आपके पास हमारे देश की कुंडली हो तो आगे आने वाला समय कैसा रहेगा भारत के लिए, थोड़ा सा आप बता दें।
जी देखिए, भारत के वैसे ग्रहयोग तो भारत के काफ़ी अच्छे हैं, भविष्य भारत का बहुत उज्जवल है। भारत को अभी जो आज़ाद हुआ है भारत, उससे हम यहाँ की कुंडली यदि देखते हैं तो वृष लग्न में भारत आज़ाद हुआ, मेष लग्न में पाकिस्तान आज़ाद हुआ, और यहाँ अभी चंद्रमा की महादशा चल रही है और चंद्रमा की महादशा में शनि का अंतर चल रहा है। वैसे तो देश को गोचर ज़्यादा काम करते हैं और गोचर की स्थिति में अभी जो भाग्य, चूँकि यहाँ का केंद्रीय त्रिकोणेश शनि है, विलंब कराता है। जब भाग्येश शनि होता है तो विलंब तो करवाता है, लेकिन विलंब के बाद वो विश्व में अपना प्रभुत्व स्थापित करवाता है। तो देश की स्थिति जो अभी दिख तो ऐसा रहा है कि सारी दुनिया सारे तहस नहस हो गया, जैसे अर्थव्यवस्था सब कुछ हो गई, लेकिन ये भारत के लिए क्योंकि इसमें भी कई बार अनिष्ट में भी इष्ट छिपा रहता है, और भारत के लिए जो ये स्थिति है, आने वाली स्थिति, और ख़ास तौर से जुलाई 2021 के बाद की जो स्थिति है, बुध का अंतर है, वो आर्थिक दृष्टि से भी इस देश को काफ़ी प्रगति देने वाला रहेगा।
जी। जी।
और भारत, मैं समझता हूँ, विश्व में एक अच्छा नेतृत्व और अच्छी प्रतिष्ठा स्थापित करेगा। जैसे पहले हमारे यहाँ की जो है कि ये विश्व गुरु भारत था, वो विश्व गुरु ही रहेगा, क्योंकि इस देश के जो मेधा है, इस देश की जो प्रज्ञा है, इस देश की जो बुद्धि है, वो विश्व के काम आएगी और लोक कल्याण के काम आएगी।
जी। हम्म। जी शास्त्री जी, हम बात कर रहे हैं कोरोना की, लेकिन कोरोना के बीच में ही युद्ध की आहट भी सुनाई देने लगी है। अमेरिका चीन की तरफ टेढ़ी नजर करके बैठा है, भारत और चीन में भी टकराव की जो घटनाएं वो सामने आ रही हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं कोरोना से निकलेंगे और युद्ध की आग में हमें झुकना पड़ेगा?
ये एक बहुत बड़ी समस्या है आज सब पूरे विश्व के सामने।
कि अभी अगर हम दोनों देशों की चाइना और अमेरिका की कुंडली हम देखें तो अमेरिका और चाइना इन दोनों ही कुंडलियों में चाइना को अभी मकर लग्न में है, क्योंकि चाइना मकर लग्न में है और इधर अमेरिका का धनु लग्न है।
जी। हम्म।
अमेरिका तो 1776 में आज़ाद हुआ था 4 जुलाई को, और उसी के समय की कुंडली बनी हुई है। तो धनु लग्न में अमेरिका है और मकर लग्न में चाइना आज़ाद हुआ था। दोनों में ही क्या है कि यहाँ बृहस्पति चाइना का बारहवें स्थान पर बैठा हुआ है।
जी।
स्वक्षेत्री जब वह स्थान पर होता है, वो चिंतन स्थान होता है, तो ऐसे देश और ऐसे व्यक्ति विस्तारवादी होते हैं। वो खुद के चिंता न करके अपने साम्राज्य को बढ़ाने पर बहुत ज़्यादा रखते हैं, आंतरिक रूप से खोखले हो जाते हैं। और चाइना की स्थिति ये वैसी ही हो रही है कि हमारे ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से तो आंतरिक स्थिति चाइना की बिल्कुल खोखली होनी चाहिए और वो विस्तारवाद की ओर बढ़ता चला जा रहा है।
जी। हम्म।
तो इधर से अमेरिका में क्या है कि मंगल है ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड, बारहवें स्थान का स्वामी मंगल है और वो अपनी दृष्टि से देख रहा है। तो यहाँ क्या है, ऐसे लोग धौंस दिखाते हैं। तो एक तरफ तो स्वयं विस्तार में लीन रहते हैं, एक तरफ अपने दूसरी दूर से अपने भय के द्वारा और अपने साम्राज्य की स्थापना करते हैं, अपनी प्रतिष्ठा की स्थापना करते हैं। और भारत इन दोनों के ही बीच में एक सामंजस्य की स्थिति बना करके भारत अपना अलग वर्चस्व स्थापित करेगा, जिसको सारी दुनिया और ये दोनों देश भी स्वीकार करेंगे।
जी।
अभी भी जो चाइना और भारत के प्रति है, क्योंकि चाइना को तो अभी साढ़े साती लगी हुई है और अमेरिका को भी साढ़े साती लगी हुई है।
जी।
इन दोनों में एक साम्यवादी है, एक थोड़ा पूंजीवादी है। और ऐसी स्थिति में पूंजीवादी और साम्यवादी, जो साम्यवादी हैं वहाँ पर भ्रष्टाचार और कई तरह की स्थितियाँ होने की संभावनाएँ बन जाती हैं, वहाँ व्यक्ति का शोषण होने की भी संभावनाएँ रहती हैं। तो पूंजीवाद में भी व्यक्ति में बहुत भेद होता है और इसलिए दोनों ही जगह कष्टप्रद स्थितियाँ रहती हैं। भारत पूंजीवाद और साम्यवाद, इन दोनों में मध्यस्थता का भान, मध्यस्थता की भूमिका निभाएगा और विश्व के अंदर एक अपनी अलग ही संप्रभुता स्थापित करेगा। और जो अभी अमेरिका और चाइना में जो तनाव हो रहा है वो तो इतना नहीं, लेकिन भारत की जो स्थिति बनी हुई है वो थोड़ी सी विशेष रूप से रहेगी।
जी।
लेकिन भारत सुदृढ़ और समृद्ध देश है और ये विश्व गुरु बनने की ओर जा रहा है और ये कोरोना भारत के लिए अभिशाप नहीं वरदान सिद्ध होगा।
जी।
ज्योतिष शास्त्र की दृष्टि से तो ऐसा प्रतीत हो रहा है।
जी, चलिए प्रोफेसर विनोद शास्त्री से बातचीत जारी रहेगी। उन्होंने बताया कि कोई भी हालात हो, लेकिन जो भारत के सितारे हैं कहीं ना कहीं बुलंदी पे हैं। ब्रेक के बाद जल्द वापस आते हैं।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आज खास बातचीत में हमारे साथ हैं प्रोफेसर विनोद शास्त्री, जिनसे हम बात कर रहे हैं देश और दुनिया के हालात के बारे में। शास्त्री जी, यूं तो सूर्य चंद्रमा को जो भी ग्रहण लगता है वो एक अंतरिक्ष की घटना है, लेकिन ज्योतिष और कर्म कांड में ग्रहण को अच्छा नहीं माना जाता। जैसे हमने पहले भी बात करी, इस साल की शुरुआत भी ग्रहण से हुई और आगे भी अब 21 जून को एक सूर्य ग्रहण आ रहा है और कुल मिला के जो मैंने पढ़ा है इस साल में शायद 6 जो ग्रहण हैं वो लगेंगे। तो क्या आपको लगता है कुछ इन सब का भी प्रभाव है ये सब?
ग्रहण का तो बहुत प्रभाव होता है और जहाँ तक जैसा आपने बताया कि इनको शुभ मानने का, क्योंकि ये ग्रहण है चंद्रमा और पृथ्वी और सूर्य इन तीनों के कारण होते हैं, तो सूर्य के क्रांति वृत्त और जो चंद्रमा का विमंडल वृत्त, इनके द्वारा जब इनमें शून्य डिस्टेंस रह जाता है तो ग्रहण होता है।
जी। जी। जी।
ये ग्रहण इस बार जो पांच ग्रहण हो रहे हैं, इनमें तीन तो उपछाई चंद्र ग्रहण है।
जी।
आपके विशेष रूप से ये विशेष है इस बार कि चंद्र ग्रहण हो रहे हैं, लेकिन उपछाई चंद्र ग्रहण, उपछाई चंद्र ग्रहण होता है कि जब चंद्रमा में आभा एक हल्की सी छाया तो आती है, लेकिन वो पूरा ग्रहण के रूप में ग्रसित नहीं होता।
जी।
जैसे साइड से कोई निकलती है बड़ी चीज तो उसकी छाया से हल्की छाया और हल्की हो जाती है, वैसे ही चंद्रमा की कांति थोड़ी कमजोर हो जाती है।
जी। जी।
और ये उपछाई चंद्र ग्रहण एक भारत में दिखाई नहीं देगा, दो भारत में दिखाई देंगे, कि जिसमें जिसके कारण से, क्योंकि चंद्रमा बहुत महत्वपूर्ण ग्रह है और ये मन का कारक है, जब मन का कारक ग्रह उपछाई ग्रहण से ग्रसित होता है तो विश्व में अवसाद की सी स्थिति, हल्की से डिप्रेशन की सी स्थितियां देता है, मन में खिन्नता देता है। और जिस तरह की परिस्थितियां बनी हुई है उन परिस्थितियों में हर तरह के कार्य करने वाले व्यक्ति को आत्मबल में थोड़ी कमी देगा, देगा। उस आत्मबल में कमी को बढ़ाने के लिए सूर्य की अर्चना, सूर्य की जो पूजा बहुत जरूरी है। सूर्य ग्रहण भी है, एक कंकण सूर्य ग्रहण, एक खग्रास सूर्य ग्रहण है, उनमें एक भारत में दिखाई देगा, एक भारत में दिखाई नहीं देगा।
जी। जी।
तो इस तरह से इन पांच में से तीन ग्रहण भारत में होंगे और बाकी अन्य देशों में, अमेरिका आदि देशों में, अन्य महाद्वीपों में दिखाई देंगे। ये पांच ग्रहण बहुत महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि इन ग्रहणों के आधार पर विश्व की प्रकृति, हमारी पृथ्वी पर जो प्रकृति है वो चूंकि सूर्य और चंद्रमा से ही तो चलती है, और ऐसी स्थिति में जब इनकी रश्मियों पर प्रभावित होती है तो पेड़ पौधे, प्रकृति सब पर बहुत बड़ा अंतर आता है, और वो हमारे ऊपर भी अंतर आता है, हमारे मानसिक स्थिति पर और हमारी आत्मिक स्थिति पर, हमारी बुद्धि पर, चिंतन पर, व्यवहार में सभी पर अंतर आता है।
जी। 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 जी।
और इसीलिए ये जो ग्रहण है ये विश्व के लिए थोड़े थोड़े कई तरह की प्राकृतिक स्थितियां, खासतौर से जैसे तूफान, भूकंप और कहीं अग्निकांड, कई बार चूंकि मानसिक जब विकार रहता है तो दुर्घटनाओं का विशेष रूप से हो जाना, कई सारे समुद्र में कई तरह के चक्रवात आ जाना, ये सारी चीज़ें, ज्वालामुखी का कहीं फट जाना आकस्मिक जो वर्षों से सोए हुए हों, तो ये इस तरह की कुछ घटनाएँ हो सकती हैं जिसके कारण से हमें थोड़ी सी सावधानी तो रखनी चाहिए।
जी। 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 यही मेरे मन में जिज्ञासा थी जिसका आपने अभी उत्तर भी दे दिया कि कोरोना भी है, युद्ध भी है, लेकिन इसके बीच में जो प्राकृतिक आपदाएँ हैं वो भी मनुष्य की परीक्षा ले रही हैं।
लेकिन जी जी जी
कभी तूफान आ रहा है, कभी बेमौसम के ओले पड़ रहे हैं, कभी टिड्डियों का बड़ा बड़ा दल आ रहा है जो फसलों को सफा चट कर रहा है।
जी।
तो क्या इन सबके को एक साथ ही हमें लेके चलना पड़ेगा?
देखिए, ये अभी तो वास्तव में एक बहुत बड़ी समस्या जो आई है कि टिड्डियाँ भी आ रही हैं, तो भूकंप भी आ रहे हैं, तो उधर से कोरोना भी आ रहे हैं, तो तो जल जी तो आसमान से भी तूफान आ रहा है, तो पृथ्वी पर भी तूफान आ रहा है और गुप्त तूफान भी आ रहा है कोरोना का।
जी। जी। एक तूफान गया है, दूसरा तूफान गुजरात की तरफ आने को तैयार बैठा है। जी। जी। जी।
ये है तो सब ग्रह योगों का खेल, और ये ग्रह योग स्थायी रूप से नहीं रहते, आते हैं चले जाते हैं, क्योंकि घर ग्रह स्थिर नहीं रहते। और जो अभी इनके विशेष रूप से नवग्रह हैं, द्वादश ग्रह भी हैं, इन नौ ग्रहों के और अन्य ग्रहों के जो कॉम्बिनेशन जिस तरह के बने हुए हैं वो अभी खासतौर से जैसा मैंने बताया कि अप्रैल 2021 तक है और अभी सितंबर तक विशेष रूप से है।
जी। जी।
तूफान के साथ साथ जो अभी ग्रहणों के तूफान की जो बात है, इसमें नवतपा जो अभी चल रहा है, नवतपा की भी भूमिका या अभी भी नवतपा चल रहा है, ये प्रकृति के लिए और वर्षा योग के लिए विशेष महत्वपूर्ण होता है कि प्रारंभ में तो नवतपा बहुत अच्छा रहा, लेकिन अब इसमें तूफान आ गया, इसी में बारिश आ गई अंत में, तो ऐसी स्थिति से संकेत दिखाई देते हैं कि शुरू शुरू में तो बारिश अच्छी हो जाएगी, लेकिन उसके बाद में जब फसल पकने लगेगी उस समय खंडवृष्टि की स्थिति बन सकती है, कहीं अतिवृष्टि तो कहीं अनावृष्टि, उससे थोड़ी थोड़ी परेशानियां आ सकती हैं।
जी। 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 जी।
लेकिन फिर भी संवत चूंकि प्रारंभ में नवतपा अच्छा रहा है और अभी भी तपा तपता है दिन, तो इसलिए वर्षा के योग तो ठीक बनते हैं।
कुल मिला के मानसून के लिए जो हम लोग आस लगाए बैठे हैं, तो लगता है इस बार कि भारत में मानसून सही रहेगा।
मानसून की स्थिति देश में अच्छी रहेगी, बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन प्रारंभ में अच्छी रहेगी, बाद में खंड वृष्टि की स्थितियां बनती है। लेकिन केवल नवतपा से या कुछ योगों से ही नहीं, उसके बाद आषाढ़ी पूर्णिमा का भी होता है, और हर पूर्णिमा को और कई तिथियों को जो वायु प्रवाह होता है कि वो किधर वायु का प्रवाह होता है, उस वायु के प्रवाह के आधार पर फिर भविष्यवाणी की जाती है कि ये संवत कैसा रहेगा।
जी। जी।
जी
शास्त्री जी, ये जो सारा माहौल है ये सबसे ज्यादा इंसान के मन को प्रभावित करता है, मानसिक अशांति की स्थिति आ जाती है, तो इस समय क्या करना चाहिए?
जी जी। मानसिक अशांति में देखिए, मानसिक अशांति व्यक्ति को जब अपने कार्य के प्रति और अपने ऊपर से विश्वास जब उठ जाता है तब मानसिक अशांति आती है। ये आठ तरह के मारक होते हैं, उनमें जब अपनी वृत्ति पर मारक आ जाता है, आर्थिक दृष्टि से, शारीरिक दृष्टि से जब भय होता है तो एक अशांति होना जरूरी है। ऐसी स्थिति में जैसा भारतीय संस्कृति कहती है कि आप ऐसे समय दान करें, पुण्य करें, और ये दान पुण्य हर व्यक्ति के लिए, हर मजहब के व्यक्ति के लिए सर्वश्रेष्ठ होता है कि आप असहाय लोगों की सहायता करें, क्योंकि देने में जो आनंद आता है वो लेने में नहीं आता है।
जी।
तो ऐसी स्थिति में सबका सहयोग, क्यों विशेष रूप से जो ग्रह हैं ये भी हम जैसे व्यवहार में माता पिता और हमारे सारे रिश्तेदार होते हैं, मित्र होते हैं, ऐसे ही ये भी सारी प्रकृति भी इसी तरह से है। तो पेड़ पौधों का संरक्षण करें, हम उसको बढ़ाएं। जो पेड़ लगाने पर, क्योंकि एक वृक्ष लगाने पर हमें बहुत बड़ा पुण्य होता है। जैसे जो कहा है पुराण में कि दस कूप समा वापी, दस वापी समो हृदय, दस हृदय समा कन्या, दस कन्या समो द्रुमय, कि एक कुआँ बनाने में ही पुण्य होता है, लेकिन दस कुआँ बनाने में जो पुण्य होता है वो एक तालाब बनाने पर होता है। दस तालाब बनाने पर जो पुण्य होता है वो एक कन्या के परवरिश पर होता है, और दस कन्या के परवरिश करने पर जो पुण्य होता है वो एक पेड़ लगाने पर होता है। तो हमें जितना पेड़ लगाएंगे ये प्रकृति की पूजा होगी। और इसी के साथ साथ अन्न का दान, जल का दान और ख़ास तौर से जो सहयोग हम आत्मिक रूप से कर सकें तो वो बहुत अच्छा रहेगा। और सूर्य की आराधना, सूर्य की आराधना के कई प्रतीक हैं। अपने माता-पिता की सेवा, क्योंकि माता-पिता ही जो गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वर कहा है कि माता ही ब्रह्मा है और पिता विष्णु है, उनकी यदि सेवा की जाए और उसी रूप में जितने भी लोग हैं, बुजुर्ग हैं और जितने भी समाज में अन्य असहाय लोग हैं, उनकी सेवा की जाए, उससे हमें परम आनंद की प्राप्ति होगी, आत्म शांति मिलेगी। और यही आत्म शांति हमारे कल्याण का, स्वयं का भी, परिवार का भी, समाज का भी और राष्ट्र के कल्याण का बहुत बड़ा कारण बनेगा।
शास्त्री जी, जब भी इंसान पे मुसीबत आती है, चाहे वो उसकी व्यक्तिगत हो या हम देश की बात करें, वो सबसे पहले अपने इष्ट के पास जाता है, किसी भी मजहब का हो। ये पहला मौका होगा जब मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, चर्च सब बंद हैं।
देखिए, ये अभी एक योग की बात है, सभी चूँकि सबसे पहले सुरक्षा और ये ईश्वर के ही कृपा से है। सभी अपने अपने मजहब में खासतौर से ये तीन तरह की चीज़ें होती हैं कि हम शरीर में अगर हमें कोई कमजोरी हो तो हम एक्सरसाइज करके उसको ठीक रख सकते हैं, और अगर हम मानसिक दृष्टि से हैं तो हमें प्राणायाम, योग आदि से ठीक हो सकते हैं। लेकिन आत्मबल बढ़ाने के लिए आध्यात्मिक साधना जरूरी है। वो मंदिर मस्जिद हमारे प्रतीकात्मक हैं, ये प्रतीकात्मक स्थान है, ये पवित्र स्थान है। इन पवित्र स्थानों पर जाकर हम जब किसी तरह की आराधना करते हैं तो हमें आत्मबल बढ़ता है, और आत्मबल बढ़ता है तो हम बहुत सी समस्याओं का समाधान स्वतः कर लेते हैं।
इस बार ये पूरी दुनिया में इस तरह का रहा, लेकिन मंदिर मस्जिद केवल प्रतीकात्मक कपाट बंद थे। हमारे अंदर के मंदिर मस्जिद या हमारे अंदर के जो देवाराधना जो हैं वो तो बंद नहीं थी। और ये हमें एक अवसर दिया ईश्वर ने कि हमें उस बाहर के मंदिरों को और मस्जिदों की ज़रूरत नहीं है, उस अंदर में जो हमारे अंदर जो है प्रभु, उसको तीसरी दृष्टि से, कि दो दृष्टि से जब हम बाहर देखते हैं, हमारी तृतीय दृष्टि जो आत्म दृष्टि है उसको जगाने का ये बहुत अच्छा अवसर रहा है कि हम आत्म केंद्रित होकर अपने आप को देखें और अपने आप को देखकर हम आत्मबल को बढ़ाएं। और आत्मबल को बढ़ाने से आत्मबल जो बढ़ जाता है तो उससे कॉन्फिडेंस से हम दुनिया की हर तरह की समस्या का समाधान कर पाते हैं। और इसी तरह के प्रयोग हम व्यक्ति को चाहे दान दें, चाहे व्रत करें, चाहे उपवास करें, ये सारे के सारी चीज़ें हमारे आत्मबल को बढ़ाती हैं और आत्मबल बढ़ाता बढ़ जाता है तो उससे हमारी बहुत सी समस्याओं का समाधान स्वतः हो जाता है।
शास्त्री जी, चलते चलते आखिरी सवाल, ये मेरा नहीं है, बहुत लोगों के मन का सवाल है और बहुत लोगों की शिकायत है जो मैं सबकी शिकायत आप तक पहुंचा रही हूं कि अब सब कह रहे हैं कि ये ग्रह कह रहे हैं, ये गोचर कह रहे हैं, ये ग्रहण की वजह से है, लेकिन पहले किसी ने नहीं चेताया, किसी भविष्यफल में ये नहीं था कि इतनी बड़ी महामारी होगी, इतना बड़ा जो अनिश्चितता रहेगी, विनाश की स्थिति बनेगी।
ये आपने बहुत सही बात कही, लेकिन देखिए एक इंसान है, परमात्मा नहीं होता। हम लोग ज्योतिषी लोगों को भी अगर कोई इस तरह से समझे कि कोई ब्रह्मा जी ने एजेंसी दे रखी है, ऐसी बात नहीं है। हम भी हमारे गुरु कृपा, इष्ट कृपा, शास्त्रीय ज्ञान, व्यवहारिक ज्ञान और उन्हीं के बल पर हम फलादेश देने की कोशिश करते हैं, लेकिन ईश्वर की कोई कृपा ही होती है। पहले इस तरह का ये सत्य है कि इस तरह की, जैसा कि आपने नास्त्रेदमस और कई विद्वानों की जो बातें कही, कई विद्वानों ने कहा भी होगा, लेकिन वो प्रचारात्मक स्थिति में नहीं आई, क्योंकि अभी जैसे स्थितियां जो बन रही थी विश्व बंधन योग की, और विश्व बंधन योग को हम ही कल्पना नहीं कर सकते कि इस तरह की स्थितियां भी बन सकती है।
जी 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 जी।
हम जानते हुए भी हम कहने को उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते, इसलिए ये योग
मतलब ऐसा हो, मतलब ऐसे योग लिखे पहले भी गए होंगे, लेकिन वो इस तरीके सामने आएंगे ये कल्पना किसी ने नहीं की।
योग जी, योग तो है, लेकिन हाँ ये इस तरह से नहीं कह पाए हैं और इसको स्वीकार करते हैं कि इस तरह का नहीं कह पाए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये शास्त्र नहीं है या इसके कारण से इस शास्त्र पर प्रश्नवाचक लगे, ऐसी बात नहीं है।
जी जी
शास्त्र तो सही है, शास्त्र वेत्ताओं में कोई कमी हो सकती है, लेकिन शास्त्र में कोई कमी नहीं है।
जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद शास्त्री जी, आपने बहुत तर्क सम्मत बातें हमारे दर्शकों को बताई और मुझे लगता है बहुत लोगों की कुछ जिज्ञासाएं वो भी शांत हुई होंगी। कुल मिला के इस बात का सार यही है कि आत्मबल को बढ़ाने की जरूरत है, मुसीबत का समय है, निकल जाएगा और एक बार भारत फिर विश्व गुरु बनकर सबके सामने आएगा। नमस्कार।